इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jharkhand cgl का एग्ज़ाम। जैसा कि आप लोग को पता है कि आप लोग का 21 सितंबर और 22 सितंबर दो दिन चलने वाला है, तो इससे रिलेटेड ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिए हैं किस तरह से आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। वो वीडियो आप नहीं देखे हो तो जाके देख लेना, हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं यदि आप लोग का एग्जाम jharkhand cgl का है, चाहे 21 को हो चाहे 22 को हो, तो आप लोग का कुछ निर्देश दिया गया है। यहीं पे आप लोग देखेगा एडमिट कार्ड इंस्ट्रक्शन, तो आप लोग को पता होना चाहिए आप लोग को क्या ले जाना है क्या नहीं ले जाना, ठीक है, और आपको क्या क्या चीज़ की वहाँ आवश्यकता पड़ सकती है। तो ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं आप लोग का। तो पहला काम आप लोग का क्या है, आप लोग को अपना एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट करवा लेना, ठीक है। अब देखो एडमिट कार्ड जब आप लोग प्रिंट आउट कराओगे तो आप लोग का देखो दो पेज का प्रिंट आउट है, दोनों पेज आपको प्रिंट आउट कराना है। आप कलर कराओ या ब्लैक एंड व्हाइट कराओ कोई दिक्कत नहीं है, बट आप लोग कलर ही करा लेना, ठीक है, वो बेस्ट रहता है, ठीक है। तो कलर करा सकते हो सिंपली दोनों आप लोग कल देखो दो पेज का आप लोग पीडीएफ होगा, इसको आपको क्या कर लेना है, दोनों पीडीएफ करा लेना है। इसके अलावा देखो दो तो आप लोग का कराना ही है, ठीक है, दोनों पेज। इसके अलावा दोनों का एक एक कॉपी जेरॉक्स कर लेना है, ठीक है, एक एक कॉपी जेरॉक्स कर लो। अब जेरॉक्स क्यों करना है, देखो बाई चांस आप लोग कुछ कारणवश वहाँ हो जाता है या खो जाता है या कुछ भी बहुत सारा चीज होता है एग्जाम का टेंशन में ले जाने कोई भूल जाता है, तो एक कॉपी आप लोग मतलब दोनों का एक एक कॉपी आप लोग को जेरॉक्स कर लेना है, ठीक है। ये आप लोग का पहला काम कर लेना है। किस तरह से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है यदि आपको लोग को नहीं पता तो ऑलरेडी मेरा वीडियो बना हुआ है, आप जाके देख लेना। अब बात करते हैं कि आप लोग का गाइडलाइंस है, क्या आप लोग को निर्देश है, इससे रिलेटेड आप लोग को क्या ले जाना है क्या नहीं ले जाना, ठीक है। तो जितना भी निर्देश आप लोग का लिखा हुआ था, ठीक है, टोटल इसको मैंने हिंदी कन्वर्ट करके ला दिए हैं ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला बताया गया आप लोग का ध्यान दे, ये प्रवेश पत्र आपको अनियमित रूप से ओएमआर आधारित परीक्षा में शामिल होने की अनुमति देता है। तो देख पा रहे हैं आप लोग का ओएमआर आधारित आप लोग का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग क्या कर लेना है, पेन भी आप लोग ले लेना है, आप लोग को पेन वहाँ आप लोग देगा, दे भी सकता है, ठीक है, नहीं भी दे सकता, तो आप लोग पेन ले लेना है, वो भी ब्लैक कलर का। क्या ले लेना है आपको, ब्लैक कलर का, जो ओएमआर शीट पे इस तरह से अच्छा से बड़ा बड़ा आप लोग का शेप बन जाए, ठीक है, वैसे आपको पेन लेना है। तो दूसरा में बताया गया है ऑनलाइन आवेदन में आपके द्वारा प्रदान किए गए विवरणों में से केवल इस प्रवेश पत्र को जारी करना कार्ड का मतलब एडमिट कार्ड का मतलब आवश्यक रूप से आपकी पात्रता की स्वीकृति नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप लोग का एडमिट कार्ड जनरेट हो गया, किसी की जगह क्या होता है कि वो ग्रेजुएशन होता ही नहीं है और वो अप्लाई कर देता है। तो इनका ही कहना है यदि आप लोग या, या वो लोग का जो डेट दिया गया था कि इतना तारीख तक आप लोग का ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, वो भी बहुत जन फुलफिल नहीं करता, फॉर्म फिलअप कर देता है। तो यही बता रहा तो एडमिट कार्ड यदि आप लोग का जारी हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग एलिजिबल हो। बाद में यदि आप लोग एग्जाम निकाल लेते हो और बाद में फिर वेरिफिकेशन हुआ और कभी भी यदि आप लोग का कुछ लगा कि ऐसे आप लोग कुछ गड़बड़ है, तो कभी भी आपको निष्कासित कर सकता है। इसका कहने का मतलब ये है, ठीक है। देखो पात्रता के संबंध में बाद में जांच की जाएगी, जो हम बताएं आप लोगों को। कृपया उपस्थित होने से पहले एडमिट कार्ड में नीचे दिए गए निर्देशों को ध्यान से पढ़ें, ठीक है। तो परीक्षा पहले बताया, परीक्षा शुरू होने से तीस मिनट पहले गेट, देखो गेट बंद होने का समय है, तो परीक्षा शुरू होने से तीस मिनट पहले आप लोग का क्या होगा, गेट बंद हो जाएगा। तो आप लोग का एक दो घंटा पहले ही आप लोग को पहुंच जाना है। अब हम बात कर लेते हैं आप लोग का कब है मतलब <clears throat> reporting time और कब आप लोग का एग्जाम खत्म होगा। तो यहीं जब आप लोग एडमिट कार्ड वाले सेक्शन पे आओगे, यहीं पे आप लोग दिखेगा एग्जाम डिटेल। तो यहाँ आप लोग को बताया जाएगा, देखो पहले पेपर थ्री आप लोग का होगा, जो कि देख पा रहे हो आप लोग का ये सब्जेक्ट कोड रहेगा, ठीक है। और ये जो पहला आप लोग का जो होगा पेपर थ्री, ये आप लोग का जनरल नॉलेज के लिए होगा, जो कि आप लोग का पेपर थ्री रहेगा। फिर देखो इसका टाइमिंग की बात है, देखो एग्जामिनेशन डेट देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग का इक्कीस नौ चौबीस को है, आप लोग का जितना होगा इक्कीस बाईस जो भी होगा, ठीक है। देखो रिपोर्टिंग टाइम की बात करें, आप लोग का कब दिया गया है, सात बजे। तो सात बजे से आप लोग आधा घंटा पहले, आधा घंटा एक घंटा पहले आपको वहाँ पहुँच जाना है, ठीक है। क्योंकि बहुत सुबह आप लोग का रिपोर्टिंग टाइम है, तो आप लोग को रात को ही ट्रेन पहुँच ले मतलब कर लेना है। और जल्द मतलब एग्जामिनेशन सेंटर आप लोग ऐसा कुछ देखो कि पाँच बजे तक पहुँच जाओ, या अपना रेस्ट करना चाहते हो तो रात में ही आके कोई रूम वूम लेके जो अपने सुविधा अनुसार जो आप लोग को हो सके आप लोग कर लेना है। तो आप लोग का देखो क्लोजिंग डेट की बात करें तो मतलब आप लोग के पास आठ पंद्रह तक टाइम मिलेगा, समझ लो कि आठ के करीब आप लोग को टाइम मिलेगा, तो ध्यानपूर्वक देख लेना, आठ बजे तक आप लोग को पहुँच जाना है। अब एग्जामिनेशन शुरू की बात करें तो पेपर वन मतलब सॉरी या ये पेपर थ्री की बात करें तो एग्जामिनेशन आप लोग का देखो साढ़े आठ से शुरू हो जाएगा और आप लोग का साढ़े दस तक चलने वाला है, ठीक है। अब देखो आप लोग का एग्जाम जो है पाँच बजे तक लगातार चलेगा, पाँच बजे तक आप लोग का क्या चलेगा, लगातार चलेगा। तो आपको अपना खाने पीने का भी व्यवस्था खुद ही कर लेना है, ठीक है। आप लोग हालांकि वहाँ आधा घंटा करके मिलेगा, बट आप लोग खुद ही घर से कुछ ला लेना, क्योंकि एक बार जब आप रुक जाओगे, यदि अगल बगल दुकान होगा तो ही आप लोग जा सकते हो, नहीं तो आप लोग को दिक्कत हो सकता है। तो खाने वाने का व्यवस्था भी आप लोग खुद कर लेना, ठीक है। कुछ सूखा चीज़ जो जो खराब नहीं हो ऐसा चीज़ आपको लेके चल जाना, ठीक है। इसका देखो आप लोग का देखो ये एग्जाम का जो आप लोग का पेपर थ्री होगा आप लोग का साढ़े दस बजे तक खत्म हो जाएगा। फिर आप लोग का देखो ये जो देख पा रहे हो ये आप लोग का पेपर टू पे आ जाओगे आप लोग, पेपर टू सब्जेक्ट कोड आप लोग का थ्री रहेगा, जो कि रीजनल एंड ट्राइबल लैंग्वेज पे होगा। पेपर टू आप लोग का हिंदी होगा, ठीक। जो मेरा, मेरा हिंदी सेलेक्ट किया होता, आपका जो भी पेपर टू सेलेक्ट किया होगा मतलब वो आप लोग का होगा। तो ये भी देखो एग्जाम डेट हो गया। अब देखो इसका रिपोर्ट देखो यहाँ खत्म होगा एग्जाम, यहाँ ये रिपोर्टिंग टाइम दे दिया है। इसके बाद देखो यहाँ क्लोजिंग डेट आप लोग कितना हो गया, क्लोजिंग डेट क्लोजिंग टाइम कितना हो गया ग्यारह पंद्रह, मतलब आप लोग साढ़े दस से ये जो समय मिलेगा आप लोग को पैंतालीस मिनट के करीब, तो आप लोग बाहर में जाके कुछ भी मतलब क्योंकि आप लोग एग्जाम के आसपास ही रहोगे, सेंटर के आसपास ही रहोगे, तो आप लोग को क्या मिल जाएगा, मतलब आधा घंटा आप लोग के पास समय मिल जाएगा कुछ कुछ अपना नाश्ता खाना वाना करने का, ठीक है। तो यदि आप लोग खाना वाना लेके जाते हो ठीक हो, नहीं तो बाहर में देख लेना आप लोग कुछ है कि नहीं, ठीक है। लेकिन आप लोग को टाइमिंग जो है ग्यारह पंद्रह तक पहुंच जाना है, ध्यान रखना है। अब कोई कोई होता है कि चलो हम इधर उधर घूमने भाग जाते हैं, ये ध्यान में रखना आप लोग, ठीक है। फिर आप लोग का ये जो सेकंड पेपर का एग्जाम होगा आप लोग का साढ़े ग्यारह से शुरू हो जाएगा, फिर आप लोग का डेढ़ बजे तक चलने वाला है ये एग्जाम, ठीक है। फिर आप लोग आ जाओगे, देखो पेपर वन में आ जाओगे आप लोग, जो कि सब्जेक्ट कोड टू रहेगा, जो कि आप लोग का लैंग्वेज पेपर पे होगा पेपर वन, ठीक है। जो कि ये एग्जाम डेट हो गया। अब देखो यहाँ डेढ़ बजे छोड़ रहा, तो यहाँ देखो रिपोर्टिंग टाइम आप लोग का दो बजे, यहाँ समय आप लोग को दिया जा रहा है, आप लोग का दो बजे रिपोर्टिंग टाइम रहेगा, क्लोजिंग टाइम आप लोग का दो पैंतालीस रहेगा। तो यहाँ अच्छा खासा आप लोग को समय मिल जाएगा, यहाँ आप लोग अपना खाना वाना भी खा सकते हो, ठीक है। इसका जो एग्जामिनेशन टाइम की बात करें तो आप लोग का तीन से पाँच बजे तक चलेगा। तो समझ लो कहने का मतलब आप लोग का सात बजे से शुरू होगा और पाँच बजे तक आप लोग को रहना है, तो खाने का खाने का व्यवस्था आपको खुद अच्छे से कर लेना है। तो ये उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ चुका है।
तो ये तो समझ में आ गया आप लोग, तीस मिनट पहले गेट बंद करने का समय था, है, ठीक है। अब ये पहला नंबर समझ लेते हैं। परीक्षा केंद्र में बदलाव के किसी भी अनुरोध पर किसी भी तरह से विचार नहीं किया जाएगा। देखो परिस्थितियाँ ये बता रहा है। इसके बाद दो नंबर बता रहा है उम्मीदवार को ये एडमिट कार्ड परीक्षा केंद्र पे लाना होगा, जो कि हम लोग पहले ही बता दिए। कोई उम्मीदवार नहीं होगा बिना प्रवेश पत्र के तो प्रवेश की अनुमति नहीं दी, दी गई, ठीक है। मतलब कोई अनुमति, मतलब जो एडमिट कार्ड लेके नहीं जाएगा वो लोग को अनुमति नहीं दिया जाएगा। फिर तीसरा नंबर बताया गया है उम्मीदवार को मूल रूप से एक फोटो पहचान पत्र भी लाना आवश्यक है। तो आप लोग को जैसे ही पता है कि कोई भी एग्जाम होता है तो आप लोग का एडमिट कार्ड और आप लोग का अपना एक पहचान पत्र लगता है। अब देखो पहचान पत्र की बात करें तो पहचान पत्र में देखो आप लोग का driving licence, PAN card, passport या आधार कार्ड आदि ले जा सकते हो, ठीक है। अब एक चीज़ का रखना है कि जो डॉक्यूमेंट्स ले जाओगे, जो आप लोग फॉर्म फिलअप करने टाइम फिलअप किए थे, वही आपको सेम टू सेम डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। समझ लो किसी किसी का क्या होता है, नाम होता है वो और कोई अदर डॉक्यूमेंट्स ले चल जाता है, ठीक है। तो ये नहीं ध्यान रखना आपको, जो डॉक्यूमेंट्स आप लोग का सही है सब डिटेल वही डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है, ताकि आपको वहाँ जाकर कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। अब चार नंबर में बताया गया है इस परीक्षा में भाग लेने के लिए उम्मीदवार को अपनी यात्रा, रहने की व्यवस्था स्वयं करनी होगी। कोई टीए डीए नहीं इस परीक्षण के लिए प्रदान किया जाएगा, जो कि आप लोग को पहले ही बताया, आप लोग को अपना व्यवस्था खुद ही कर लेना है, ठीक है। इसके बाद देखो पाँच नंबर में बताया गया है गेट बंद होने के समय के बाद किसी भी अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो आप लोग को पहले बताया कि गेट बंद करने के बाद आप लोग को कोई प्रवेश का मतलब नहीं दिया जाएगा, तो आप लोग को पहले ही पहुंच जाना है, इन मतलब सिक्योर हो जाना है कि हम एग्जाम से पहले पहुंच जाए, बाद में बोलोगे रोओगे धोगे नहीं, तो ये लोग पहले बोल देते तो आप लोग को ध्यान रखना, यदि आप लोग पढ़ाई किए हो और सीरियस हो तो आपको पहले पहुंच जाना है। अब छः नंबर में बताया गया प्रवेश परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को अपने हित में जांच करानी चाहिए, पहले पहलुओं में उनकी पात्रता, ताकि बाद में किसी भी चरण में निराशा से बचा जा सके। के लिए उम्मीदवारी, अच्छा रुको, परीक्षा अनियमित है। यदि ये पाया गया कि उम्मीदवार पात्रता पूरी नहीं करता है तो मानदंड के अनुसार ऐसे उम्मीदवारों की उम्मीदवारी किसी भी स्तर पर अस्वीकार की जा सकती है। तो इनका कहने का मतलब यही है कि आप लोग यदि ग्रेजुएशन किए होंगे या सही से फॉर्म फिलअप किए होंगे, जिस डेट से मांगा गया है तो वही आप लोग जाए, मतलब समझ लो किसी किसी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट नहीं होता, जैसे तैसे फॉर्म फिलअप करके चल जाता है, तो बाद में पता चलेगा तो आप लोग कभी भी वो रद्द कर देगा। ये उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ चुका है। अब देखो यहाँ आठ नंबर की बात करते हैं, कृपया कोई भी मूल्यवान वस्तु या बैग ले जाने से बचे क्योंकि इसकी, इसकी कोई सुविधा नहीं होगी। इनका कहना कोई सुविधा नहीं होगी, बट हर सेंटर पे बैग रखने का दिया जाता है आप लोग का, ठीक है। तो देख लेना अपने मुताबिक, ठीक है। तो देखो यहाँ बताया गया मोबाइल फ़ोन, घड़िया, वॉलेट आदि सहित अपने निजी सामान, निजी सामान को सुरक्षित रखना, ठीक है, मतलब आपको खुद अपना ध्यानपूर्वक रखना, ठीक है। नौ नौ नंबर कहना है उम्मीदवार के साथ आने वाले दोस्त और रिश्तेदारों को परिसर में अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है, ये तो नई बात है ही नहीं, ठीक है। अब देखो ग्यारह नंबर में बताया गया झारखंड प्रतियोगी परीक्षा में जो आप लोग अनुचित साधनों के नियंत्रण और रोकथाम के उपाय भर्ती में अधिनियम दो हज़ार तेईस परीक्षा प्रक्रिया के दौरान लागू होगा, जो आप लोग का ये लोग का नियम है लागू होगा, कहने का मतलब ये है। अब देखो ग्यारह नंबर में बताया गया पेपर के दिन सभी अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड की दोनों प्रतियां लानी होगी, जो कि आप लोग हम शुरू में ही बताया कि दो जो आपको एडमिट कार्ड का दो है, ठीक है, वो दोनों लाना होगा, एक कॉपी यूज है एक वहाँ पे, ठीक है। अब देखो Aadhaar card, PAN card, driving licence, दस्तावेज की फोटो और देखो दस्तावेज की फोटो और फोटो कॉपी प्रवेश को दो, मतलब आपको जेरॉक्स भी करा के ले, देखो फोटो को भी बोला गया, मतलब आप लोग जो डॉक्यूमेंट्स ले जाओगे, ठीक है, आपको जेरॉक्स भी करा लेना है, ठीक है, जेरॉक्स भी करा लेना है, ध्यान रखना आप लोगों को, ठीक है, जेरॉक्स कॉपी करा लेना है एक दो, ठीक है, और आपको एक फोटो भी ले जाना है, ठीक है, ध्यान रखना, एक कॉपी, एक दो कॉपी फोटो भी ले जाना आप लोग को, ठीक है, फोटो भी आपको एक दो कॉपी ले जाना, वहाँ फोटो भी लगेगा, ठीक है। परीक्षा केंद्र देखो केवल जांच के उद्देश्य के लिए, अच्छा ठीक है, आ, हो गया ये वाला बारह नंबर। एडमिट कार्ड में किसी भी तरह से गड़बड़ी होने पर एडमिट कार्ड जारी होने के बाद हमें ईमेल करें, तो यदि आप लोग कुछ भी गड़बड़ी है तो आप लोग जल्दी से जल्दी मेल कर देना है। तेरह नंबर बताया गया पीएच उम्मीदवार को मूल पीएच प्रमाण पत्र के साथ परीक्षा में शामिल होना होना होगा, ठीक है, मतलब कोई विकलांग कैटेगरी से है, पीएच कैंडिडेट से है, तो सिंपली वो लोग का जो है पीएच सर्टिफिकेट होता है, विकलांगता सर्टिफिकेट होता है, तो वो लोग को ले जाना होगा, जेरॉक्स कॉपी या ओरिजिनल लेके आप लोग वहाँ दिखा सकते हो, ठीक है। तो मतलब वहाँ आप लोग का क्या होगा, लेके जाना है, मतलब जेरॉक्स कॉपी ही करा लेना, ठीक है। चौदह नंबर बताया गया प्रवेश पत्र कार्यालय प्रति पर्यवेक्षक को दी जाएगी, तो प्रवेश पत्र एक जो होगा आप लोग को वहाँ जमा होगा, यही कहना है इनका। तो टोटल आप लोग का जो निर्देश था आप लोग को हम बता दिए। तो कैसा लगा वीडियो आप लोग को, इसके अलावा फिर भी कोई डाउट आता है आप लोग को, ठीक है, तो मुझे कमेंट्स करो, कमेंट्स के माध्यम से आप लोग बता देंगे। हालांकि हर चीज़ आप लोग का डाउट हम क्लियर कर चुके हैं, फिर भी कोई भी डाउट आता है तो मुझे कमेंट्स करो, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर लेना, क्योंकि बहुत ही मेहनत आप लोगों के लिए किए हैं। तो मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।